साइको की क्लास सुबह आठ बजे होती है तो सभी बच्चे आठ बजे सुबह साइको सॉरी सुबह दस बजे साइको की क्लास में आना ना भूलें। इसके अलावा हमारी इलेक्ट्रीशियन के सुबह सात बजे महत्वपूर्ण प्रश्न चल रहे हैं। बेसिक साइंस इंजीनियरिंग की क्लास शाम को आठ बजे, तो जितने भी बच्चे इस समय पे ये वीडियो देख रहे हैं वो सभी बच्चे शाम को आठ बजे बेसिक साइंस इंजीनियरिंग की क्लास में जुड़ना ना भूलें। चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ आते हैं। क्वेश्चन आप सभी के सामने आ चुका है, जल्दी से बताइए इस प्रश्न का। ये प्रश्न देखिए, ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से पढ़िएगा। दो सेकंड, दो मिनट है ना, दो सेकंड, ठीक, एक मिनट है ना। चलिए पहले क्वेश्चन की तरफ हम लोग चल रहे हैं। पहला क्वेश्चन स्टार्ट कर रहे हैं आपका, ध्यान से सुनिएगा यहाँ पर। हाँ, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। क्वेश्चन ये बोल रहा है आपसे कि बताइए डीजल इंजन, खाली डीजल इंजन किस प्रकार का इंजन होता है? स्पार्क इग्निशन होता है, कंप्रेस इग्निशन इंजन होता है, एक्सटर्नल कंबक्शन इंजन होता है, या ईंधन के रूप में एक गैसोलीन का प्रयोग किया जाता है। ध्यान सुनना, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके लिए, ध्यान रखिएगा। इस क्वेश्चन का पहले अपन एक फिगर बनाते हैं, फिगर के थ्रू मैं आपको ये सारा का सारा क्वेश्चन समझाता हूँ, ठीक है, तब जाकर के आपको ये सारी की सारी बात जो है समझ में आएगी। क्लियर? चलिए स्टार्ट करते हैं अपन। देखिए होगा क्या, यहाँ पर समझने वाली बात क्या है, डीजल इंजन में हमेशा यूज किया जाता है आपका इंजेक्टर का, ठीक है। इंजेक्टर क्या काम करता है आपका, सिलेंडर के अंदर डीजल के कणों को, डीजल को छोटे-छोटे कणों में सिलेंडर के अंदर भेजता है, है ना। डीजल को छोटे-छोटे कणों के रूप में सिलेंडर के अंदर भेजता है। ये मैंने आपको सामने एक इंजन का प्रारूप आपके सामने बनाया है मैंने, है ना। अब होगा क्या, यहां पर होती एयर, एयर होती है, ओनली सिर्फ और सिर्फ एयर होती है। इस एयर के बीच में आपको डीजल का स्प्रे कराना होता है, डीजल का स्प्रे छोटे-छोटे कणों के रूप में। अब ध्यान रखना, स्प्रे कब होगा, ये स्प्रे कब होगा? स्प्रे होता है जब पिस्टन टीडीसी से बीडीसी से चल के, बीडीसी यानी बॉटम डेड सेंटर से चल के कहां पहुंच जाता है, टीडीसी पर पहुंच जाता है। यानी टीडीसी पर जब ये पिस्टन यहां पर मौजूद होगा उस समय पर आपका इंजन, अ, जो है वो इंजेक्टर के थ्रू आपका डीजल यहां छोड़ देगा, और डीजल जैसे ही वो छोड़ेगा, डीजल जैसे ही यहां पर आएगा, ये गर्म हवा के संपर्क में आकर, गर्म हवा के संपर्क में आकर तुरंत ही क्या हो जाएगा, जल जाएगा। ठीक है, तो गर्म हवा के संपर्क में आने से जलेगा क्या, डीजल। उसके थ्रू हमें क्या मिलेगी, शक्ति मिलेगी। क्या यह स्पार्क इग्निशन इंजन है? नहीं। क्या यह एक्सटर्नल कंबक्शन इंजन है, बाह्य दहन इंजन है? बाह्य दहन इंजन होता है भाप इंजन, तो क्या ये भाप का इंजन है? नहीं। इसमें ईंधन के रूप में गैस, क्या यहाँ पर हम ईंधन के रूप में गैस का उपयोग कर रहे हैं? नहीं, हम तो किसका कर रहे हैं, डीजल का कर रहे हैं। लेकिन डीजल को जला कैसे रहे हैं? जब हम कंप्रेस कर रहे हैं तो हवा की गर्मी से जल रहा है, यानी कंप्रेस करके इग्निशन का काम किया जा रहा है, यानी ये है compress ignition engine. B option is the right answer. बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन था आपका, बी जो है वह सही जवाब रहेगा। अगले क्वेश्चन पे आ जाए, निम्न में से कौन सा एक्सटर्नल कंबक्शन इंजन का उदाहरण है? एक्सटर्नल कंबक्शन इंजन बोले तो वह इंजन जो कि खुले वातावरण में, खुले वातावरण में, वातावरण में अपना ईंधन जलाता है, ईंधन जलाता है। तो खुले वातावरण में जो अपना ईंधन जलाएगा वो कौन सा इंजन हो सकता है? क्या पेट्रोल इंजन हो सकता है, क्या डीजल इंजन हो सकता है, क्या एलपीजी इंजन हो सकता है? ये ती, तीनों जो है आपकी ऑप्शन नहीं हो सकते। स्टीम लोकोमोटिव इंजन जो है आपका सही जवाब रहेगा। D option is the right answer. बताइए, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई आपत्ति? एक बार शेयर कर दो उन दोस्तों को जो दोस्त अभी तक एक डीजल मैकेनिक की, प्योर डीजल मैकेनिक की क्लास का इंतजार कर रहे थे बहुत लंबे समय तक, क्योंकि अभी यूट्यूब पर किसी भी प्रकार से कहीं पर भी ना तो डीजल की, ना फिटर की, ना वेल्डर की, ना ही इलेक्ट्रीशियन की प्रॉपर वे में लोको पायलट के लिए कहीं पर भी कोई क्लास नहीं है। और मैं ये चाहता हूं कि आप सभी क्या हों, तैयार हो जाएं। लोको पायलट और टेक्नीशियन में आराम से सिलेक्शन होता है, कोई ज़्यादा बहुत बड़ा काम नहीं है, है ना। तो आप बेफिक्र रहिए, है ना। क्वेश्चन अगला आया है आपके पास, ये सब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है लेकिन टॉपिक वाइज है, ठीक ना। हाँ जी, किधर है? सही है, आप कुछ कर नहीं सकते ना इस समय पे।
अगले क्वेश्चन पे चल रहे हैं। डीजल इंजन में की मुख्य विशिष्ट जिसके कारण उसकी अन्य इंजनों से अलग पहचान होती है, यह वह है जो ईंधन को जलाने की विधि है। एक डीजल इंजन में ईंधन सिलेंडर, एक डीजल इंजन के इंजन सिलेंडर ईंधन को क्या जलाता है? देखो डीजल की जब भी बात होगी, जब भी डीजल की बात होगी तो डीजल के लिए आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि कंप्रेस वर्ड का इस्तेमाल होना है। डीजल जहां जहां आएगा, डीजल है जहां जहां, कंप्रेस इग्निशन है वहां वहां, कंप्रेस इग्निशन है वहां वहां। समझ गए मेरी बात को? तो आपका कंप्रेस इग्निशन आएगा और कंप्रेस इग्निशन कह सकते हो। कंप्रेस इग्निशन का मतलब कंप्रेस एयर में डी, डीजल की बौछार करा देना। कंप्रेस एयर में किसकी ईंधन की बौछार करा दी जाए तो कंप्रेस इग्निशन बन जाता है। बोलो हाँ या ना? समझ में आ गई आपको ये सब बात? चलिए चलें आगे। तो कंप्रेस इग्निशन क्या कहलाता है? जिसमें कंप्रेस एयर के अंदर हम डीजल की बौछार करा दें तो वो चीज हो जाती है कंप्रेस इग्निशन, और आंसर आपका हो जाएगा ए ऑप्शन जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। पेट्रोल इंजन की तुलना में डीजल इंजन, बताइए पेट्रोल इंजन की तुलना में जो डीजल इंजन होता है वो किस प्रकार का रहता है? पेट्रोल इंजन की तुलना में डीजल इंजन में सस्ता ईंधन प्रयोग होता है कि थर्मल कुशलता अधिक होती है? किसकी पूछ रहा है वो? डीजल की पूछ रहा है। डीजल की थर्मल कुशलता के बारे में वो आपसे चर्चा कर रहा है। दोबारा सुन लो, डीजल की थर्मल कुशलता के बारे में बात कर रहा है, वो डीजल के विषय में पूछ रहा है। तो डीजल में क्या सस्ता ईंधन प्रयोग होता है? ये वाली बात से हम सहमत नहीं हो सकते। तो किससे सहमत होंगे? कि थर्मल कुशलता अधिक होती है। बिल्कुल बात सही है, है ना, बिल्कुल बात सही। लेकिन आगे देखो, भारी होता है तो ये भी बात क्या है, सही है। और अपेक्षाकृत आपने मार्केट में देखा है कि डीजल जो है हमेशा सस्ता ही मिलता है। तो क्योंकि ये तीन ऑप्शंस सही आ रहे हैं, अपनी दिशा पकड़ रहे हैं, हालाँकि हम इस ऑप्शन को सही नहीं मान सकते, इस वाले ऑप्शन को हम इतना योग्य नहीं मान सकते, लेकिन इसके साथ में नीचे की साइड जो ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है उपयुक्त सभी, इसके कारण से हमें क्या करना पड़ेगा, इसको सही मानना पड़ेगा। यानी जो आपका डी ऑप्शन जो है वो करेक्ट आंसर हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा, डी ऑप्शन। बोलो हाँ या ना, क्लियर है। यानी उपयुक्त सभी, यानी डीजल अपेक्षा का पेट्रोल सस्ता होता है, इसकी थर्मल एफिशिएंसी अच्छी होती है और ये इंजन भारी भी रहता है। अगला है, जब एक इंटरनल कंबक्शन इंजन में ईंधन को जलाया जाता है, जब इंटरनल कंबक्शन इंजन में ईंधन जलाया जाता है तो उसमें स्टोर की हुई केमिकल ऊर्जा किसमें बदल जाए? बहुत फेमस क्वेश्चन है, ध्यान रखना। तीन बातें इसमें इंपॉर्टेंट है कि कोई भी इंजन जो है ना, ईंधन की रासायनिक ऊर्जा को, ऊर्जा को किसमें बदलता है? ऊष्मीय ऊर्जा में बदलता है, ऊष्मीय ऊर्जा में बदलता है। यानी कि सबसे पहले नंबर पे होती है रासायनिक ऊर्जा। ईंधन के अंदर कौन सी ऊर्जा रहती है आपकी? रासायनिक ऊर्जा। फिर आपकी क्या होती है? ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तन होता है। ठीक है, तो रासायनिक ऊर्जा किसमें बदलेगी? अगर नहीं दिख रहा हो तो मैं दोबारा से आपका लिख देता हूं। रासायनिक ऊर्जा किसमें बदलेगी? ऊष्मीय में। ये प्रोसेस होता है इंजन के अंदर। तो बोल रहा है कंबक्शन इंजन में ईंधन को जलाया, जला दिया यानी कि ऊष्मीय ऊर्जा प्राप्त की, तो उसमें स्टोर की हुई केमिकल एनर्जी को बदला जाता है। तो कौन सी ऊर्जा में बदल जाता है? ताप ऊर्जा में। तो सी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोलो हाँ या ना? समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? एक बार यस करो सभी बच्चे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है? हीट इंजन बदलता है। बहुत अच्छा प्रश्न है। हीट इंजन बदलता है, क्वेश्चन बहुत अच्छा है। हीट इंजन जो है बदलता है।
हीट इंजन बदलता है। बताइए क्या आंसर आएगा? हीट इंजन बदलता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तापीय ऊर्जा को मैकेनिकल एनर्जी में, ठीक है, तापीय ऊर्जा को यांत्रिकी ऊर्जा में, भाई तापीय ऊर्जा को यांत्रिकी ऊर्जा में बदलता है या मैकेनिकल ऊर्जा को तापीय ऊर्जा में, क्या ऐसा पॉसिबल है? सोचो जरा दिमाग से, नहीं है। तो केवल और केवल ए ऑप्शन जो है आपका सही है, तापीय ऊर्जा को मैकेनिकल ऊर्जा में, यानी कि आपका जब इंजन के, जब इंजन में आपके यहाँ पर पिस्टन आपका यहाँ है मौजूद, और यहाँ पर जैसी आपकी एनर्जी ने विस्फोट किया, यहाँ पर जो भी आपकी फ्यूल जो आपने यूज में लिया वो जैसी जला, जलते ही उसने क्या उत्पन्न किया, एक विस्फोट पैदा करते ही तुरंत ये गैसें क्या होगी, फैलेंगी, और गैसों के फैलने से पिस्टन जाएगा नीचे की साइड, यानी हम गैसों के फैलने की शक्ति का उपयोग करते हैं और हमें क्या मिलती है, तो हम क्या करते हैं, तापीय ऊर्जा को मैकेनिकल एनर्जी में बदलते हैं। ए ऑप्शन जो है आपका करेक्ट हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, बोल रहा है, क्वेश्चन बहुत अच्छा है, इंटरनल कंबक्शन इंजन के बारे में निम्न में से दिख रहा है सभी को क्वेश्चन, एक बार थम्स अप करो सभी। हाँ, थोड़ा सा धुंधला दिखाई दे रहा है, वाह, दो सेकंड मैं इसका कैमरा थोड़ा ठीक कर दूं। हम्म, अब सही आ गया ना, चलिए ठीक है, अब सही आ गया है ना, मेरे हिसाब से अब सही है। इंटरनल कंबक्शन इंजन के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? नहीं वाला कथन हमें छांटना है, कौन सा कथन सही नहीं है? सही नहीं है मैं मतलब ध्यान से समझो, इंटरनल कंबक्शन आंतरिक दहन इंजन तुरंत स्टार्ट करना और रोकना संभव है, बिल्कुल बात सही है, भाप के इंजन में ऐसा संभव नहीं होता, लेकिन इंटरनल कंबक्शन यानी आंतरिक दहन इंजन जितने भी होते हैं, आंतरिक दहन से मतलब है यहाँ सी आई कंप्रेस इग्निशन और एस आई स्पार्क इग्निशन से है, है ना। यहाँ पर ये दो तो इंटरनल में आ जाते हैं, एक्सटर्नल में कौन सा आता है, एक्सटर्नल कंबक्शन इंजन, इसमें कौन सा आता है, भाप इंजन। यानी तुलना आपको भाप के इंजन के साथ करनी है, किसकी, सी आई और एस आई की, है ना।
तुरंत स्टार्ट हो जाता है और रोकना संभव है, बिल्कुल करेक्ट बात है। हाई स्पीड इंजन है, बिल्कुल बात सही है, ये भी बात सही है। अधिकतर डबल एक्टिंग होता है, डबल एक्टिंग मतलब एक बार टीडीसी से बीडीसी आएगा, बीडीसी से फिर कहाँ जाएगा टीडीसी, उसमें पूरा पूरा ये क्या करेगा, आ, साइकिल कंप्लीट करेगा। डबल एक्टिंग का मतलब ये होता है। और सिलेंडर के अंदर कंबक्शन होता है। अब यहां पर समझो मेरी बात को, यहां समझना मेरी बात को, सिलेंडर के अंदर दहन होता है, ये बात पूरी तरीके से सत्य है। लेकिन कोई ये कहे डबल एक्टिंग होता है, तो अगर हम भाप के इंजन की बात करें तो भाप के इंजन में थ्रो जब थ्रस्ट जब लगता है तो एक साइड आधा व्हील घूमता है, आधा पहिया अपने आप घूम जाता है, लेकिन आधे पहिए के घूमने के बाद में हमें वेट लगाना पड़ता है, उस वेट के थ्रू हमें फिर आधा पहिया और घुमाना पड़ता है, तो डबल एक्टिंग होता है। यानी कि सी जो ऑप्शन है वो आपका सही जवाब रहेगा। यानी क्या सही नहीं है, सी डबल एक्टिंग होता है, अधिकतर डबल एक्टिंग होता है, ये वाली बात सही नहीं है। ये बात केवल और केवल भाप के इंजन के लिए प्रयोग में ली जा सकती है। अगला प्रश्न, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं ना। अगला क्वेश्चन, प्रयोग की जाने वाली इग्निशन पद्धति के आधार पर डीजल इंजन को भी कहा जा सकता है। डीजल इंजन को क्या कहा जा सकता है? देखो, प्रयोग की जाने वाली इग्निशन प्रणाली, इग्निशन प्रणाली, इग्निशन प्रणाली मतलब दहन, दहन कर रहे हैं हम किसी चीज का, तो दहन करने के लिए, दहन जब हम किसी चीज का करते हैं तो दहन के आधार पर इंजन को क्या कहा जा सकता है? तो दहन के आधार पर हम कंप्रेस इग्निशन इंजन कहते हैं, क्योंकि हमारे को करना क्या होता है कि पिस्टन को, पिस्टन के द्वारा, पिस्टन जो होता है, पिस्टन के द्वारा हवा को, पिस्टन के द्वारा हवा को कंप्रेस करना रहता है। पिस्टन के द्वारा हवा को जब हम कंप्रेस कर देते हैं, कंप्रेशन रेशियो जब हम बना देते हैं, तो उसके द्वारा ये हवा क्या हो जाती है, कंप्रेस हो जाती है। कंप्रेस होने के बाद में इसका तापमान 350 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा और 750 डिग्री सेंटीग्रेड तक नियंत्रित रहता है, यानी इसके बीच में रहता है। और उस समय पर हम क्या करते हैं, एक इंजेक्टर के माध्यम से हम कर देते हैं डीजल की बौछार। डीजल की हम जैसे ही बौछार करते हैं, डीजल की बौछार करते ही तुरंत ही ये क्या होता है, पूरा पूरा फ्यूल जो है जल जाता है। फ्यूल के जलने से क्या होता है, आपका इंजन जो है वर्किंग में आ जाता है। तो इसको बोला जाता है कंप्रेस इग्निशन इंजन, यानी ए ऑप्शन जो है आपका करेक्ट आंसर है। ये सारे प्रश्न परीक्षाओं में आए हुए हैं, इन्हीं प्रश्नों को आप एग्जाम हॉल में भी देखेंगे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, इन, एक इंजन का स्ट्रोक होता है, स्ट्रोक के बारे में बात की गई, इंजन का स्ट्रोक होता है। ध्यान सुनो, पिस्टन की दो सीमाएँ होती हैं, ऊपरी सीमा और निचली सीमा। पिस्टन की दो सीमाएँ होती हैं, ऊपरी सीमा और निचली सीमा। देखो, एक तो ये होती है ऊपरी सीमा, एक होती है निचली सीमा। ऊपरी सीमा को कहा जाता है टीडीसी, टॉप डेड सेंटर, और एक होती है निचली सीमा जिसे कहा जाता है बॉटम डेड सेंटर। और टॉप डेड सेंटर से बॉटम डेड सेंटर अगर हम आ जाते हैं, बीडीसी अगर हम आ जाते हैं, तो ये कहलाता है एक स्ट्रोक, एक स्ट्रोक। तो स्ट्रोक क्या होता है? टीडीसी और बीडीसी के बीच की दूरी, टीडीसी और बीडीसी के बीच की दूरी, यानी बी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट आंसर है। सिलेंडर का आयतन वॉल्यूम सीसी में रिप्रेजेंट किया जाता है। कनेक्टिंग रॉड की लंबाई स्ट्रोक की लंबाई के बराबर होती है। सिलेंडर का अंदरूनी व्यास को बोर कहते हैं, है ना। तो ये सब, ये चीजें अलग हैं। सिलेंडर को आयतन को किससे रिप्रेजेंट किया जाता है? सीसी से, है ना। कनेक्टिंग रॉड की लंबाई स्ट्रोक की लंबाई के बराबर ही रखी जाएगी और डिपेंड करती है इसकी लंबाई क्रैंक पिन और थ्रो के बीच की दूरी के, है ना। चलिए आगे चलते हैं, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, है ना। ये क्वेश्चन आपकी समझ में आ गया होगा। अगला प्रश्न, चार सिलेंडर इंजन का स्विफ्ट आयतन 2.4 लीटर है, एक सिलेंडर का स्विफ्ट आयतन क्या होगा, है ना। ध्यान सुनना, चार सिलेंडर है मेरे पास, कितने सिलेंडर? एक सिलेंडर, दो सिलेंडर, तीन सिलेंडर और ये चार सिलेंडर। मेरे पास चार सिलेंडर है, चारों का टोटल आयतन 2.4 लीटर है, 2.4 लीटर है। मुझे सिर्फ एक का पूछा है तो मैं इसमें भाग दे दूँगा और भाग देते ही क्या निकल के आ जाएगा, चार छिंग चौबीस यानी 0.6 सीसी। सीसी बोले तो सेंटीमीटर क्यूब, सेंटीमीटर की घात तीन को ही सीसी में लिखा जाता है, सीसी की फॉर्म में लिखा जाता है ना। तो आ, लीटर है ना, ये भी क्या है 0.6 लीटर, ये लीटर है ना, लीटर, लीटर के अनुसार अगर हम इसको सीसी में कन्वर्ट करेंगे, लीटर है, ये लीटर है ना, 0.6 लीटर आया है, तो सीसी में जब हम कन्वर्ट करेंगे तो 600 सीसी इसका जवाब आ जाएगा, है ना। तो बी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोलो हाँ या ना, बैठ गया दिमाग में, कोई दिक्कत परेशानी? चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपसे क्या कह रहा है, एक चार सिलेंडर इंजन का स्विफ्ट आयतन हो गया ये वाला, है ना। अगले एक इंजन का क्लियरेंस 100 सेंटीमीटर स्क्वायर है। देखो मैं चित्र बना के बताता हूं तब आप इस प्रश्न को समझ पाएँगे सही ढंग से, है ना।
एक सिलेंडर जो है उसका स्वेप्ट वॉल्यूम यानी पिस्टन जब नीचे बीडीसी पर है, बीडीसी पर है, तो उसका जो आयतन है वो कितना है, सौ सेंट, दो सेकेंड, हाँ दो सेकेंड, दो सेकेंड, हाँ आठ सौ सेंटीमीटर, आठ सौ सेंटीमीटर क्यूब है ना, दो सेकेंड, दो सेकेंड। जब पिस्टन कहां पर है आपका, बीडीसी पर है, तो पूरे सिलेंडर का यहां यहां से इस जगह से नीचे का जो है वो है एसवी, एसवी स्वेप्ट वॉल्यूम कितना है भाई आपका, 800 सेंटीमीटर क्यूब यानी 800 सीसी है। और क्लियरेंस यानी कि जब पिस्टन पहुंच जाता है किस पर पहुंच जाता है, जब पिस्टन पहुंच जाता है किस पर, आपके टीडीसी पर, तो टीडीसी पर पहुंचने के बाद हेड और पिस्टन के बीच में जो जगह बचती है, हेड और पिस्टन के बीच में जो जगह बचती है उसे बोला जाता है क्लियरेंस, क्लियरेंस वॉल्यूम। और क्लियरेंस वॉल्यूम जो आपको यहां दे रखा है, ध्यान समझना, क्लियरेंस वॉल्यूम आपको दे रखा है यहां पर सौ, सौ सीसी, सीसी ना। तो अब होगा क्या, जब हम संपूर्ण आयतन निकालेंगे, संपूर्ण आयतन निकालेंगे तो ये कितना हो रहा है, 800 प्लस 100, 900 सीसी हो रहा है। और क्लियरेंस कितना आ रहा है, 100 आ रहा है, यानी 900 सीसी को हम दबा के कितना कर रहे हैं, 100 सीसी में कन्वर्ट कर रहे हैं। तो कंप्रेशन रेशियो क्या होगा, सीआर कितना होगा। तो ध्यान रखना पूरे सिलेंडर का आयतन अनुपात किसका, क्लियरेंस वॉल्यूम जो कि आपका क्लियरेंस का आयतन है वो कंप्रेशन रेशियो कहलाता है। तो आपका हो जाएगा 9 अनुपात एक, नौ सौ अनुपात एक को रेशियो करेंगे तो नौ अनुपात एक हो जाएगा। बी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बोलो हाँ या ना, समझ में आ रहा है यहां तक, कोई परेशानी? चलिए अगले प्रश्न पे चले। अगला क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, जरा इस पे भी चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चार स्ट्रोक साइकिल निम्नलिखित में से कौन सा सही क्रम है? ध्यान रखना एग्जाम में ये प्रश्न आए हुए हैं और यही प्रश्न आपको एज इट इज मिलेंगे। और टीसीएस ने कराया है ये पेपर, इसलिए मैं टीसीएस के सारे क्वेश्चन लेकर के आया हूं, तो क्योंकि फ्यूचर में भी इन्हीं क्वेश्चनों की आने की 100% चांस है, उम्मीद है। पहले काम होता है सक्शन, जिसे हिंदी में बोलते हैं चूषण। फिर होता है कंप्रेशन, जिसको कंप्रेशन यानी दाबिये बोलते हैं, दाबिये, कंप्रेशन भी बोला जाएगा, है ना। फिर होता है सक्शन कंप्रेशन पावर, जिसे हिंदी में शक्ति भी कहते हैं। और शक्ति के बाद में होता है एग्जॉस्ट, जिसे कि निकास भी कहा जाता है, एग्जॉस्ट।
एग्जॉस्ट निकास भी कहा जाता है, फिर उसके बाद होता है सक्शन। इसे बोला जाता है एक, एक साइकिल। तो एक साइकिल के अंदर एक चार स्ट्रोक साइकिल, साइकिल निम्नलिखित में से कौन सा सही क्रम है? तो पहले तो सक्शन ही आता है, कंफर्म है सक्शन, फिर आता है कंप्रेशन, सक्शन, कंप्रेशन, पावर और एग्जॉस्ट। ध्यान सुनिएगा, suction, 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 compression, power और एग्जॉस्ट, यानी सी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट आंसर है। एक साइकिल में ये चारों कार्य किए जाते हैं, सक्शन, कंप्रेशन, पावर और एग्जॉस्ट के। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्न में से किसके कारण स्ट्रोक की लंबाई बढ़ जाती है? ध्यान रखना, स्ट्रोक की लंबाई कब बढ़ेगी, बहुत अच्छा प्रश्न है। निम्नलिखित में से किसके कारण स्ट्रोक की लंबाई बढ़ जाती है? स्ट्रोक की लंबाई, ध्यान सुनो, जैसे जैसे आपकी कनेक्टिंग रॉड की लंबाई बढ़ती है वैसे वैसे आपके पिस्टन की लंबाई भी, सॉरी, किसके कारण स्ट्रोक की लंबाई, स्ट्रोक क्या होता है ध्यान समझना, मैं चित्र बनाऊंगा उसके बाद समझ में आ पा के आ पाएगा पूरी चीज। ये आपका पिस्टन रहा, ये आपका सिलेंडर रहा, सिलेंडर के अंदर आपका ये पिस्टन रहा, ठीक है। पिस्टन में ये कनेक्टिंग रॉड है और कनेक्टिंग रॉड किसके थ्रू जुड़ी होती है आपके, यहां पर कनेक्टिंग रॉड जुड़ी हुई है इस जगह पे, है ना, और ये जुड़ी होती है थ्रो से, ये उत्थापक जिसे कहा जाता है, हिंदी में उत्थापक कह देते हैं, थ्रो से जुड़ी होती है ना। और ये बॉल बेयरिंग के माध्यम से ये आपके गियर लगा होता है, क्रैंक गियर, और बॉल बेयरिंग के माध्यम से यहाँ पर सदा रहता है। ये बॉल बेयरिंग के माध्यम से ये इंजन क्या होता है, टंगा रहता है, इस तरीके से इंजन टंगा रहेगा। बोलो हाँ या ना, बात समझ में आई? इंजन इस तरीके से इस पर टंगा रहेगा। तो ये वाली और ये वाली दूरी क्या कहलाती है, थ्रो कहलाती, थ्रो, थ्रो। तो क्रैंक शाफ्ट की थ्रो अगर बढ़ा दी जाए, थ्रो अगर बढ़ा दी जाए, ये जितनी लंबाई इसको क्या करोगे, जितना लंबाई को इसको बढ़ाओगे, आपको कौन सी shaft, connecting rod, connecting rod है ना, कनेक्टिंग रॉड उतनी बढ़ेगी, उससे उतना ही ज्यादा आपका क्या बढ़ जाएगा, थ्रो, आ, क्या नाम है, सिलेंडर का आयतन भी बढ़ जाएगा, यानी स्ट्रोक भी बढ़ जाएगा, स्ट्रोक, ठीक है। एक स्ट्रोक बराबर क्या होता है, क्या होता है, दो थ्रो। एक स्ट्रोक बराबर क्या होता है, थ्रो, क्योंकि ये अभी बीडीसी पर है, जब ये ऊपर की तरफ जाएगी तो पिस्टन ऊपर चला जाएगा, तो टीडीसी पे पहुंच जाएगा, यानी थ्रो अभी आधी है, आधी को अगर आप दुगना करोगे तब जाकर के एक स्ट्रोक बनेगा। तो इस बात को भी याद रखना क्योंकि एग्जाम में ये भी आया और यहां पर आंसर आपका सी हो जाएगा। यानी जैसे जैसे थ्रो बढ़ेगी वैसे वैसे आपकी स्ट्रोक की लंबाई भी क्या होती चली जाएगी, बढ़ती चली जाएगी। एक बार शेयर कर दो क्लास को ताकि सारे बच्चे हमारे साथ एक एक बच्चा जुड़ जाए, है ना।
क्योंकि बच्चा यहाँ पर स्टेबल हो गए आप लोग, है ना। चलिए आगे चलते हैं। मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? एक बार थम्स अप करो सभी बच्चे, जल्दी से जल्दी थम्स अप करो, क्योंकि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से मैं सारी चीजें कंप्लीट करा रहा हूं आपकी, और आपको मजा भी आ रहा होगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन में, निम्नलिखित में से कौन सा इंजन कंपोनेंट इंजन को नॉन वर्किंग पेट्रोल के दौरान कैरी करता है? बोले तो देखो चार स्ट्रोक होते हैं, सक्शन, कंप्रेशन, पावर और एग्जॉस्ट। तो पावर स्ट्रोक में जो भी पावर हमें मिलती है, जो भी पावर, जो भी हमें पावर मिलती है, वो पावर वाला स्ट्रोक वर्किंग स्ट्रोक कहलाता है, वर्किंग, वर्किंग स्ट्रोक कहलाता है। नॉन वर्किंग कौन सा होता है? नॉन वर्किंग होता है पावर के बाद एग्जॉस्ट, सक्शन और एग्जॉस्ट, सक्शन और कंप्रेशन, ये नॉन वर्किंग स्ट्रोक होते हैं। यानी यहां पर जो पावर मिलेगी उस पावर को, उस पावर को, उस पावर को, जो भी पावर यहां मिलेगी उस पावर को चारों स्ट्रोक को, तीनों स्ट्रोकों में समान रूप से वितरित कर, ये इसमें तो मिली है, तीनों को देने का काम किसका है? तो ध्यान रखना, जनरली आजकल जो, अ, ऑटोमोबाइल इंजन है उनमें ये काम क्लच प्लेट कर देती है, क्लच प्लेट कर देती है। अ, इंजन का वजन भी ये काम करता है जो मूवेबल होते हैं। लेकिन जो इंजन खेत वगैरह पर रखा होता है, नॉर्मल इंजन होता है, उस इंजन में क्या लगाया जाता है? फ्लाईव्हील लगाया जाता है इसी काम को करने के लिए, है ना। बाकी रनिंग में डायनामो भी इसका काम कर देता है, फ्लाईव्हील की कमी को कौन पूरा कर देता है? डायनामो भी कर देता है, क्लच प्लेट भी कर देती है, है ना। ये सभी चीजें जो होती है फ्लाईव्हील की कमी को दूर कर देती है बड़े इंजनों में जो कि मूवेबल होते हैं, है ना। लेकिन जो इंजन रखा रहता है वहां पर फ्लाईव्हील आंसर आता है, यानी स्थिर इंजनों में आंसर आता है फ्लाईव्हील। तो डी ऑप्शन जो है आपका करेक्ट आंसर है। बोलो हाँ या ना। मजा आ रहा है? एक बार थम्स अप करो यार, मजा आ रहा है तो चीजें मिल रही हैं जो तुम्हें चाहिए एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, मतलब जो एग्जाम में आता है वही हम पढ़ा रहे हैं, चीजें वो हैं। तो आप समझो मेरी बात को, गहराई के साथ अगर किसी चीज को पढ़ लिया जाए एक बार तो बार बार पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ती। एक बार आप इस इन क्लास को दो से तीन का समय है, थोड़ा सा ऐसा समय है जिसमें बच्चों को थोड़ा सा, अ, दोपहर में बोरियत टाइप की महसूस होती है, लेकिन मेरी क्लास में बोरियत महसूस नहीं होगी क्योंकि जानकारियां आपको सारी मिल रही हैं, पूरी जानकारी मिल रही है ए टू जेड, सारी की सारी क्वेश्चन का एक एक गहराई बता रहा हूं मैं आपको, है ना। चलिए अगले प्रश्न पर चलें। शेयर कर दिया करो ये क्लास, थम्स अप कर रहे हैं बाकी सभी बच्चे। मैं सभी के नाम आज नहीं पढ़ पाऊंगा क्योंकि मेरे और जो पैनल लगा हुआ है सामने उसके बीच की डिस्टेंस बहुत ज़्यादा है, नाम बहुत छोटे आ रहे हैं, तो कृपया मैं एक बार पढ़ लेता हूँ, नहीं तो काफ़ी सारे बच्चे ये सोचेंगे कि सर ने मेरा नाम नहीं लिया। विनय, अमर, अ, मिस्टर फरियाद खान, विन-, वीओडी प्रकाश और, अ, हम्म, वेद प्रकाश, सरिता मौर्य, अमर जाटव, विनय, काफी सारे बच्चे हैं, मुन्ना ऑफिस ऑफिशियल, काफी सारे बच्चे हैं, तो काफी सारे बच्चों के नाम लगातार। बिक्की, बिक्की भगत, मेरा नाम लीजिए, बिल्कुल मैं आपका ले रहा हूं बेटा, है ना। शिव कुमार सरोज, बहुत बढ़िया। राज यादव, बिक्की भगत, है ना, गजेंद्र कुमार, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सभी को मजा आ रहा है, एक बार थम्स अप जरूर कर देना, है ना। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न पर। चलिए, है ना, ये क्वेश्चन आज आपके यहाँ तक थे, लगभग आपकी क्लास हो चुकी है आज की, है ना। कल हम दो सेकंड मैं देख लूं एक बार, कहीं ऐसा नहीं हो कि कोई क्वेश्चन, हाँ अभी है, अभी है मामला। एक सिंगल सिलेंडर दो स्ट्रोक इंजन 2000 आरपीएम पे चल रहा है भाई। एक सिंगल, एक सिंगल सिलेंडर दो स्ट्रोक इंजन, दो स्ट्रोक इंजन 2000 आरपीएम पे चला। अब ध्यान सुनना, जो टू स्ट्रोक इंजन होता है ना, एक साइकिल में, एक, एक साइकिल में, यानी सक्शन, कंप्रेशन, पावर और एग्जॉस्ट, यानी सक्शन, कंप्रेशन, पावर और एग्जॉस्ट में एक राउंड लगाता है। मैं कितना राउंड लगाता है? एक राउंड लगाता है ना। टू स्ट्रोक इंजन एक साइकिल में एक राउंड लगाता है, ठीक है। 2000 आरपीएम पर घूम रहा है, प्रति मिनट पावर स्ट्रोकों की संख्या कितनी हो? ध्यान सुनो, अगर ये 2000 आरपीएम पे घूम रहा है, देखो एक पावर में, ध्यान समझना पॉइंट को, पॉइंट समझना, एक पावर में एक आरपीएम मिल रहा है, एक पावर में एक आरपीएम मिल रहा है, एक पावर में एक आरपीएम मिल रहा है, आरपीएम मिल रहा है, तो बताओ कितनी पावर में 2000 आरपीएम मिलेगा? 2000 पावर में 2000 आरपीएम मिलेगा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? डी। अब अगर यही क्या होता, फोर स्ट्रोक इंजन होता, तो फोर स्ट्रोक इंजन की कहानी थोड़ी अलग हो जाती है। वो एक साइकिल में दो राउंड घूमता है, ठीक है। अगर इंजन 2000 आरपीएम पे चल रहा है पहले से ही, तो पावर कितनी होगी? सिर्फ 1000 पावर होगी, पावर उसमें सिर्फ 1000 होगी। अगर ये फोर स्ट्रोक पे होता, फोर स्ट्रोक में जस्ट आधा करना पड़ता, लेकिन टू स्ट्रोक है तो समान रहेगा। बोलो हाँ या ना, थम्स अप करो एक बार जल्दी से। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते, समझ में आ गया ना? बहुत बढ़िया, शाबाश। पीडीएफ जो है आपकी टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगी, है ना, gmade टेलीग्राम के नाम से चैनल है। प्रश्न क्या है, सक्शन स्ट्रोक के दौरान डीजल में खींचा जाने वाला चार्ज होता है। देखो डीजल इंजन की बात चल रही है, डीजल इंजन की बात चल रही है, और डीजल इंजन के अंदर सक्शन स्ट्रोक के अंदर जब भी डीजल इंजन होता है उसमें सक्शन स्ट्रोक में हमेशा और हमेशा शुद्ध हवा, शुद्ध हवा एयर क्लीनर से आती है, एयर क्लीनर से इनलेट वाल्व से होते हुए आती है। तो आपका केवल आया केवल हवा, ए ऑप्शन जो है आपका करेक्ट आंसर है। और अगर ये डीजल के स्थान पर पेट्रोल होता, पेट्रोल होता तो पेट्रोल इंजन होता या एसआई इंजन होता, क्योंकि ये कौन सा इंजन है, सीआई। अगर एसआई होता तो एयर प्लस पेट्रोल का मिश्रण आता, जो कि आदर्श अवस्था में एक अनुपात पंद्रह का माना जाता है। ठीक है, अगले पे चलते हैं ना, इसको एक अनुपात पंद्रह मत बोलो, पंद्रह अनुपात एक बोलो, पंद्रह हवा होगी और पेट्रोल एक होगा, है ना। आगे चलते हैं, अगले पर चले। चलिए आज की क्लास को का समय यहीं पर ही समाप्त हो गया है। मजा आया है तो एक बार थम्स अप जरूर कर दो आप सभी, है ना, मुझे आपके थम्स अप से बड़ा प्यार है। एक बार लाइक जरूर कर दो, मुझे आपके लाइक से बहुत प्यार है। जो बच्चे थोड़ी देरी से जुड़े हैं कृपया करके वो शुरुआत से थोड़ी क्लास देख लें। ये जितने भी मैंने क्वेश्चन कराए हैं इनमें से आपको निश्चित तौर पर एक या दो प्रश्न, तीन प्रश्न आपको परीक्षा में देखने को मिलेंगे। बहुत ज़्यादा टफ पेपर नहीं आता, आसान पेपर आता है और आप आसानी से चीज़ों को क्या कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, आसानी से चीज़ों को समझ सकते हैं। ये नंबर है, नंबर पे आप कॉल करेंगे तो आपको सारी जानकारी और भी कोई जानकारी चाहिए होगी तो आप ले सकते हैं। इसके अलावा जो भी बच्चे हमारे साथ नए हैं वो नए बच्चे भी क्या हो सकते हैं, हमारे साथ जुड़ सकते हैं, एनरोल कर सकते हैं सारी चीज़ों को। कल फिर दोबारा दो बजे आना ना भूलना। मजा इसी प्रकार से आपको डेली की डेली क्लास में आएगा, आप बेफिक्र रहिए। रेगुलर बेसिस पे आपकी क्लासें यहाँ पर चल रही हैं और यहाँ पर इन क्लासों को आप एंजॉय कीजिए। डेली आइए दोपहर में दो बजे, दो बजे में आपको सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो कि दो साल से दो हज़ार अट्ठारह में जितने भी टीसीएस ने कराए वो सारे के सारे मैं क्वेश्चन आपको कराने वाला हूँ। कोड जो है हमारा ए एल पी फोर्टी है। आप अभी ऐप डाउनलोड करेंगे तो तीन दिन तक, चार दिन तक आपको एक बहुत बड़ा ऑफर है वो मिलने वाला है। आप उस ऑफर को ली, ली, ले लीजिएगा। कल से इंग्लिश में भी क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे, तो घबराइए मत। अभिषेक कुमार बेफिक्र रहिए, है ना।
अभिषेक दे, बिल्कुल इंग्लिश में आपको क्वेश्चन मिलेंगे, आप बेफिक्र रहिए ना। मिस्टर शिवम, बिल्कुल आपको हाँ मैकेनिकल की क्लास है बेटा, ये मैकेनिकल की क्लास है और मैकेनिकल डिप्लोमा होल्डर वाले बच्चों के लिए ये क्लास विशेष रूप से है, क्योंकि आईसी इंजन जो है आपके बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, तो आईसी इंजन भी पढ़ाएंगे। इसके अलावा आपका थर्मल से जो भी चीज़ें आएंगी वो थर्मल भी यहाँ पर थर्मल आईसी इंजन थर्मल का एक भाग है। इसके अलावा हीट इंजन की भी आपको यहाँ पर क्लासें मिलेंगी। इस और ऑटोमोबाइल के अंदर जितना भी व्हील्स वगैरह बॉडी वगैरह से रिलेटेड है ना, और जितना भी आपके ऑटोमोबाइल के अंदर जो कुछ भी आता है वो सारा का सारा आपको इस क्लास के अंदर पढ़ाया जाएगा, है ना। यानी ये क्लास जो है महत्वपूर्ण है मैकेनिकल वाले बच्चों के लिए, स्पेशली मैकेनिकल वाले बच्चों के लिए बहुत स्पेशल है ना। तो इस इस क्लास को आपने देखा बहुत अच्छा लगा होगा। आप एक काम कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब सबसे पहले कीजिए, सब्सक्राइब करके ही जाइएगा, है ना। इसके अलावा हमारी एक मैराथन होने वाली है संडे के दिन रीजनिंग की, सैटरडे के दिन, सैटरडे के ती, दिन तीन दिन तीन घंटे की लगातार, जिसमें आपको टॉपिक वाइज चीज़ें कराई जाएंगी। Okay, good bye, thank you, best of luck. कल फिर मिलेंगे नई जानकारी से नई चीज़ों के साथ में। और इसी प्रकार आप अपना स्नेह और प्रेम हमारे साथ जोड़े रखिएगा और अपने दोस्तों को हाँ, शेयर कीजिएगा सब चीज़ों के। हम केवल और केवल एएलपी, लोको पायलट और टेक्नीशियन ही पढ़ाते हैं, इसके अलावा हमारे यहाँ कोई और क्लासें नहीं चलती हैं। तो आप सभी हमारे साथ एएलपी और टेक्नीशियन बनने की राह में जुड़ते चलिए और हम आपकी प्रतीक्षा में हैं। आप जल्दी से जल्दी हमारे साथ जुड़ें और अन्य दोस्तों को भी आप हमारे साथ जुड़े। Okay, good bye, thank you, best of luck.